पूछा है कि ऐसा कोई उपाय बताइए दीपावली पर कि बरगद के वृक्ष से सुना है धन वर्षा होती है, कई एक जगह प्रमाण है। तो हाँ, रावण संहिता में रावण ने ही लिखा है। रावण एक वो ज्ञानी था जिसके सामने सभी ग्रह नक्षत्र अधीन थे, तीनों लोकों में कोई भी सामना नहीं करता था। माना दुराचारी था, लेकिन उसके बराबर किसी को ज्ञान नहीं था, उसके बराबर किसी में बल नहीं था। उसके बताए हुए जो भी तंत्र हैं, जो भी मंत्र हैं, जो भी यंत्र हैं, बहुत कारगर और प्रभावी हैं। तो मैं आज आपके लिए बताने के लिए जा रहा हूं कि दिवाली के जिस दिन रात्रि हो, उस दिन गोधूलि के बाद रात 12 बजे से पहले बरगद की जटाओं को लाना होता है। लेकिन उससे एक दिन पहले बरगद को निमंत्रण देना है, कहना है कि मैं आपको ले जाऊंगा अपने घर में, आप मेरे यहाँ धन का योग बनाइए, लक्ष्मी का वास करिएगा। तो आप अगले दिन जिस दिन दिवाली हो जाएं, किसी को बताएं नहीं, गुप्त प्रयोग है ये। वहाँ से बरगद की जटाओं के लिए ले आएं, जो जटाएं नीचे की ओर झुकी होती हैं वृक्ष पर, ला करके उन्हें गंगा जल से धुल लें, रोली उन पर तिलक कर दें, थोड़ा सा छींट दें, और उसके बाद घी का दीपक, एक धूप बत्ती जला दें। श्रीम का कुछ जप करें, 27 बार, 54 बार या 108 बार श्रीम श्रीम श्रीम, ये माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र श्रीम, इसका आप जप करें और उसे चांदी की डिब्बी में बंद करके 5 पीली कौड़ी, 5 गोमती चक्र के साथ अपने पूजा मंदिर में रख लीजिए। अब सवाल आता है कि लोग कहते हैं क्या धन वर्षा तो होगी? नहीं, धन के मार्ग बनेंगे। लोग कहते हैं कि इसे रखने के बाद में सब कुछ स्वप्न की तरह हो जाता है। <laughs> नहीं, परिश्रम भी करना पड़ेगा, लेकिन हाँ, बन सरलतम तरीके से जाएगा, कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। अथाह धन का मार्ग ये रावण ने बताया है। रावण के बराबर विद्वान न था, न है, न कोई होगा, ऐसा हमारा मानना और विद्वानों का है, क्योंकि उसको सभी शास्त्र, वेद, पुराण कंठस्थ थे। उसके बराबर कोई ज्ञानवान नहीं था। उसने सभी ग्रहों को अपने पुत्र के जन्म के समय अपने इच्छा अनुसार चलाया अमरता प्राप्त के लिए, लेकिन सभी ग्रह मान गए, शनिदेव जगह छोड़ गए, जिसके कारण उसको अमरत्व प्रदान नहीं किया गया और वो मर गया। तो ऐसे रावण के बहुत सारे आपके लिए तंत्र मिलेंगे, एक से एक विलक्षण तंत्र हैं, जिन्हें करने के बाद लोगों का जीवन ऐसे चेंज होता है कि जैसे सोचा भी नहीं था। ये बरगद के बहुत सारे तंत्र हैं, लेकिन ये तंत्र बहुत प्रभावी है। आप इसे करके देखिएगा, आनंद की अलग अनुभूति होगी, अलग प्राप्ति होगी आपके जीवन में।
जो समस्या थी उसका निदान मिलेगा। लेकिन इसके साथ साथ मनुष्य जन्म लेने के बाद जो कार्य मिला है, परिश्रम करना, कार्य करना, वो करते रहिएगा। ऐसा ना हो आपने जड़ी ला के रख ली और आप घर पे बैठ गए कि अब धन बरसात होगी, ये सब असंभव हो जाएगा ना। संभव करने के लिए हमें प्रयासरत रहना आवश्यक है। तो बने रहिएगा, आनंद लीजिएगा, इसको करिएगा।